कि वेल्कम बैक टू गेमिंग एंडोस केमिंग एंडोस में आप सब लोगों का स्वाकत है तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं कहलने वाला हूं सिटी बस ड्राइविंग सिमिलेडर ये भी एक 3D गेम है तो चलिए फटापट से केम को खेलना स्टार्ट करते हैं ले मैंने क्लिक कर दिया है तो सबसे पहले गैम को स्टार्ट करने से पहले जो भी इस गैम में बस दिए गई है कौन-कौन से किस कलर के कितने साइज के कितने बढ़ी है सब मैं दिखाने वाला हूं ये इस गैम की पहली बस है यह दूसरी ब्लू कलर की यह देखिए चारो तरफ से मैं दिखा देता हूँ इसको यह देखिए यह तीसरी बस है जो की रेड कलर की है यह फिफ्ट, सिक्स्थ इस गेमें दोस्तो टोटल छे बस है जो सबसे पहले निमबर वाली बस आई थी उस पे कलिक करके हम गेम को स्टार्ट करते हैं देखिए यहाँ पर भी एक मोड आया हुआ करियर नाम का आपको इस पे कलिक करना है देखिए अब लेवल नमबर बन से स्टार्ट करेंगे next पे click करेंगे थोड़े देर के लिए रुकना पड़ेगा ओके तो यहाँ पे अपना game start हो गया है सबसे पहले इस bus का मैं engine on कर लेता हूँ क्योंकि मुझे इस bus को start करना है bus को मैंने start कर दे सबसे पहले इस bus को 360 degree में दिखा देता हूँ आपको यह चारो तरफ से दिखा देता हूँ मैं आपको यह देखिए यह देखिए हाँ तो दोस्तो मैं आपसे कह रहा था कि आपने जो normal जो driver वाली bus होती होगी वो तो आपने देखी होगी लेकिन आज मैं इस वीडियो में दिखाने वाला हों कि बिना driver वाली bus कैसी होती है तो वो ऐसी बस होती है देखिए इसमें कोई भी driver नहीं है ना तो कोई conductor ना कोई helper है हाँ इसमें जो passenger होंगे वो आपको देखने के लिए जरूर मिलेंगे वो आगे मिलेंगे तो चलिए फटावट से यहां से निकलते हैं जाना किदर है आप map पे ध्यान दीजिए और यह arrow को follow करिए फिलार भी मैंने right indicator दे दिया है यहां पे तो बस अपनी यहां से निकल चुकी है इस terminal से भार की तरफ हम आ गए हैं बिकोज मुझे right turn करना था और थोड़ी दूर जाके इस बस को मैं stop कर दिता हूँ बिकोज आगे जाके एक बस stop आ गया है वहां पे मैं इस बस को रोक देता हूँ बिकोज मुझे इसके अंदर सवारी चड़ानी है यह देखिए बस को मैंने रोक दिया है यहां पे तीन लोग खड़े हुए हैं दो लड़की हैं और एक लड़का है लेट सी क्या होता है देखते हैं अब आगे यह देखिए यह तीनों इस बस के अंदर चड़ गए हैं मैंने बताया था कि इसके में ड्राइवर मतलब कि ड्राइवर लेस बस है कोई हेलपर ने कोई कंडेक्टर ने लेकिन इसमें पैसेंजर है इस बस को मैं ड्राइव कर रहा हूँ चलिए अब यहां पे इस बस के डोर बंद हो गए है तो आगे जाते हैं इनको ड्रोप भी करना है तो ओके आगे मैं जाता हूँ तो ध्यान से चलाएएगा विकोज अब यह गाड़ी आप देखाए ब्लू कुलर की ओके वो गाड़ी आगे चली गई है अब यह हम लोग आ गए हैं अगले बस टॉप पे तो यहां पे मैं आके इस बस को रोक देता हूँ यह देखिए मैंने इस बस को यहां पे रोक दिया है जो भी यातरी इस बस के अंदर चड़े थे अब उनको यहां पे उतरना है क्योंकि यह अगला बस टॉप था यह देखिए तीनों को तीनों प्रसेंटर यहां पे उतर गए हैं तो अपना यहां पर पहला लेवल complete हो गया दोस्तो अगर आपको पहला लेवल अच्छा लगाया तो like कीजिए तो बढ़ते हैं दूसरी लेवल की तरफ तो के दोस्तों अब यहां पर दूसरे लेवल स्टार्ट हो गया दोस्तों दोबारे से इंजिन को ओन कर देता हूं अब यह बस पूरी तरीके से खाले इसमें कोई भी पैसेंजर नहीं बैठा हुआ है यह भी रेड कलर की बस है वही बस जो पहले लेवल मैंने चलाई थे तो अब मैं करता हूं इसके मीरर ऑपन कर लेता हूं यह बकलोर्ण फ़सक यह जो आए कलंब कर देख रहे इस पर देख लेक्ट करने के बाद जो भी बटन थे वह हायलाड हो रहे थे अब वह गाएब होगां पतल्कि इसको नहीं हाइड कर दिया है तो बस अपनी अभी यहां से चल पड़ी है जहाँ पर आपको ग्रीन कलर का बस का सिंबल दिख रहा है इस मैप में तो वहाँ पर जाके इस बस को मैं रोक देता है बिगाद मुझे पैसेंजर को चड़ाना है इस बस में और उनको अगले बस तो पर लेके जाना है मैंने बस को यहां पर रोक दिया है दोबारा से तीन पैसेंजर आ गए है इस बार भी दो लड़के दो लड़कियां सोरी और एक लड़का है तो चलिए इनको चड़ने दीजिए उसके बाद दर्वाजा बन करके इस बस को आगे की तरफ लेके जाएंगे दर्वाजा बंध हो गया दोस्तों उसका कैमरा चेंज करते देखिए इस परकार से भी चला सकते हो जैगे इसका पीछे का दिखेएगा नहीं इसमें एक्सेडेंट होने का खत्रा हो सकता है तो इसलिए आप त्री स्ट्री डिग्री में भी चला सकते हैं कि लैट मी शोओ यू यह देखिए पीछे की तरह ज्यादा ज्यादा क्राउड हो गया भीड हो गई बहुत ज्यादा तो भोजल हम अगले बस्तों पर पहुच दाएंगे दोस्तों मुझे लेफ्ट टर्न करना है तो सामने ब्लू कलर की एरो देखिए ब्लू टर्न मैंने यहाँ पर कर दिया है दोस्तों ओके तो बस्तों भी आ गया है तो मैंने भी यहाँ पर इस बस्तों पर इस बस को रोप दिया है जो पैसेंजर इस बस के अंदर चड़े थे वो दोबारा से उतर गया है इसी के साथ में यह लेवल भी कम्प्लीट हो गया दोस्तों तो पिलार दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही वीडियो के अंत में मैं इस गेम के बारे में आपको जरूरी जानकारी दे देता हूँ उसके बाद क्या होगा उसके बाद आप इस गेम को अच्छे परकार से खेल पाएगें को भी प्रोब्लम नहीं आएगी मैं दिखा देता हूँ आपको सबसे पहले होम पे जाते हैं अभी मैं बैक जा रहा हूँ देखिए दोस्तों सेटिंग में चलते हैं सेटिंग में किसलिए तो कि इस गेम में दोस्तों म्यूजिक की जो गेम की जो गेम में जो म्यूजिक होता है वो चलता है अभी मैंने ओफ किया हुआ है तो अभी उसकी साउंड नहीं आ रही है अगर मैं साउंड पे भी उसको अन अन्टिक किया हुआ है तो कि मैं नहीं चाहता कि मेरे वीडियो पर कोपी राइट आए तो बस यही इसमें एक बताने वाली बात थी और एक चीज और यह देखी गेम कंट्रोल में इसमें सिंपल है जैसे भी आप इस गेम को खेलना चाहते हैं आप स्टेरिंग वील चूज करन चाहते हैं बटन करना चाहते हैं आप जो भी जिस परकार से वह अपने गेम को एंज़ुई करना चाहते हैं आप एंज़ुई करें फिलाल इस वीडियो के लिए इतना ही अगर वीडियो आपको अच्छी लगी आपके लिये हैलफूल है तो लाइक कीजिए और सब्सक्राइ जिए धिए तक्र रुजिंग वर्वाजिंगे लुजिंगे लुजिए तर स्वादी दूजिए.